ये गवाही मेरी कोई अपनी नहीं है, लेकिन हम लोग जो वारंगल गए, आप सब जिन्होंने दुआएँ करी और निश्चल भैया ने चाहा कि मैं इस गवाही को आप सबके सामने रखूँ कि हमने क्या फर्स्ट हैंड वहाँ पे विटनेस किया और किस तरीके से हमने प्रभु के अनोखे हाथ को इतना ज़्यादा जीवित और इतना ज़्यादा पर्सनल अपने साथ होते हुए देखा। इससे पहले कि हम लोग जाते, जब भैया ने अनाउंस किया कि ऐसे ऐसे मीटिंग है वारंगल में, तो मैं सबसे पहले पास्टर भाई के पास गया और मैंने कहा भैया मैं भी चलना चाहता हूँ। तो भैया ने कहा कि बेटा अभी तो हम लोग चार लोग ही जा रहे हैं, क्योंकि वहाँ से मतलब कोई बहुत ज़्यादा जगह है नहीं अवेलेबल, पर फिर भी अगर आगे को जगह होगा तो हम आपको बताएंगे। और मैं थोड़ा सा मायूस हुआ, लेकिन मैंने कहा प्रभु अगर आपने हृदय में डाला है और अगर आप चाहते हैं कि मैं जाऊं तो प्रभु आप कोई रास्ता निकालेंगे। और करीब पंद्रह दिन के बाद फिर पास्टर भाई ने निश्चल भैया के थ्रू हम सबको बुलाया और बोला कि बेटा इनविटेशन ओपन है, आप लोग जा सकते हैं, अपनी बुकिंग्स देख लीजिए। और मैं बहुत खुश हुआ और इतना ज़्यादा मैं उन्माद से भरा हुआ था, मैं हर एक को कह रहा था कि ब्रदर आप चलना चाहते हैं, मैं आपकी टिकट करवा देता हूँ, ब्रदर अगर पैसे की दिक्कत है तो मैं करवा देता हूँ। और मतलब मैं बहुत ज़्यादा, इतना ज़्यादा उत्तेजित था कि कोई भी मिस ना करे इन मीटिंग्स को जो होने वाली है। अंदर से एक बहुत ज़्यादा उत्तेजना आ रही थी कि खुदावंद आप कुछ करने वाले हैं, क्योंकि कैसे हमारे पास्टर भाई ने बताया कि ये अक्टूबर का महीना है और इसके बाद किस तरीके से टेस्ट्स आएंगे और उसके बाद किस तरीके से हमारे जीवनों में कुछ कुछ होगा, कुछ कुछ चीज़ें घटेंगी। और मैं बहुत ज़्यादा उत्तेजित था, मैं बहुत ही, मैं कैसे आपको अपनी फीलिंग्स बता नहीं सकता, लेकिन जिस तरीके से खुदा मेरे मन में इस बोझ को डाल रहे थे वहाँ पे जाने के लिए। और तब फाइनली जब समय आया बुकिंग करने का, तो उधर से, इधर से जाने का तो ट्रेन का टिकट अवेलेबल था, लेकिन लौटने का ट्रेन का टिकट अवेलेबल नहीं था। और मैं सोच रहा था कि मतलब खुदा अब क्या करूं, क्योंकि जाऊंगा तो सही लेकिन आऊँगा कैसे। और तब फिर मैंने सोचा चलो आ-, आते हुए फ़्लाइट की टिकट बुक कर लेते हैं, लेकिन फ़्लाइट की टिकट काफ़ी महंगी थी। और ऐसी मेरे मन में आया कि चलो रहने देते हैं, कोई बात नहीं, शायद खुदावंद नहीं चाहते कि मैं जाऊं। और लेकिन तभी कुछ भाइयों से बातचीत हुई और वो कह रहे हैं ब्रदर आप जाइए, अगर आपके पास पैसे की कमी है हम देते हैं, हम करते हैं उपाय। और इस तरीके से फाइनली भाई निहित को खुदावंद ने इस्तेमाल किया। भाई निहित ने एक तरीका बताया कि किस तरीके से ब्रदर ट्रेन की टिकट आते हुए बुक हो जाएगी। और फाइनली हम दस भाई लोग जो ट्रेन से हमने टिकट बुक करवाई और इसके बाद हम लोग वारंगल चले गए। और प्रभु के अनुग्रह से हम लोग बहुत बढ़िया तरीके से वहाँ पे पहुँचे। और पहले दिन की मीटिंग शुरू हुई वहाँ पे।
आप सबने, मैं मीटिंग्स के बारे में कुछ भी नहीं बोलूँगा, लेकिन मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस को बस बताना चाहता हूँ जो हुआ मेरे साथ और हम भाइयों के साथ। और हम दस भाई लोग अलग-अलग तरीके से अलग-अलग कामों को करने वाले, लेकिन सब एक जगह रुके। और पहली बार हमने फर्स्ट हैंड इस तरीके से विटनेस किया, लगातार एक साथ सोना, एक साथ उठना, एक साथ बैठना, कोई कभी किसी की टांग खींच रहा है, कोई कभी कुछ कर रहा है, लेकिन अल्टीमेटली जब सारे जब खुदावंत के काम में इस्तेमाल में आते थे तो हर एक कोई मिलके बस एक ही सबका पर्पस था, किसी तरीके से खुदावंत की महिमा हो सके। और मैं बहुत ज़्यादा इस ट्रिप में बहुत ज़्यादा करीब से अपने भाई जॉन पानिकर को भी जाना, किस तरीके से भाई ने अपने आप को डेडिकेट किया इस, इस चीज़ के लिए जो ट्रांसमिशन हमारे घरों तक पहुंचता है। और कई लोगों से मैंने ये गवाही सुनी कि ब्रदर ये वो हमारा सोर्स ऑफ लाइफ है अब जो हमारे पास ये आता है। और फाइनली जब मीटिंग शुरू हुई, भैया ने लॉ ऑफ जेलसी से मीटिंग्स को शुरू किया। पहले दिन हम लोग, पहले दिन जब आ, मीटिंग शुरू होनी शुरू हुई, हम मजाक में एक दूसरे को कह रहे थे कि भैया पहले ही दिन हमारे पैसे वसूल हो गए वारंगल आने के, पहली मीटिंग में ही। और इसके बाद अब कह रहे थे कि अब जो मीटिंग्स आ रही है अब वो हमारे लिए बोनस है कि अब, अब इसके ऊपर अब मल्टीप्लाई होगा। और खुदावंद ने बातचीत करनी शुरू करी। पहले दिन की पूरी मीटिंग, दूसरी मीटिंग भी ख़त्म हो गई। और मैं अपने जहाँ पे हम लोग रुके हुए थे मैं वहाँ पे गया और मैं खुदावंद से दुआ कर रहा था, प्रभु मैं यहाँ सोने नहीं आया, प्लीज़ मैं चाहता हूँ आप मेरे साथ पर्सनल हो प्रभु, आप मुझे कुछ दिखाएं, मुझसे बातचीत करें। और मैं अपना टैबलेट खोला और मैं बैठ गया और मतलब मैं माई किन्समैन रिडीमर का मैसेज निकाल के और पढ़ रहा था और कह रहा था, प्रभु प्लीज़ आप, आप मुझे ऐसी खाली ने मत जाने दें यहाँ से, मैं बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन में आया हूँ। और दूसरे दिन की पहली मीटिंग शुरू हुई और जब खुदावंद ने बोलना शुरू किया और जब खुदावंद ने बोलना शुरू किया और जब वो माई किन्समैन रिडीमर वाले मैसेज पे आए और खुदावंद रात को मुझसे बातचीत कर रहे थे और ऐसा लग रहा था कि वो जो कमरे में बैठ के मेरे से बातचीत कर रहे पुलपिट पे आके खड़े हो गए। उन्होंने उसी मैसेज को उठाया माई किन्समैन रिडीमर से और चीज़ों को बोलना शुरू किया। और जब वो बोल रहे थे तो एक समय आया जब वो बता रहे हैं रूत के बारे में कि कैसे रूत के लिए एक वे ओपन हो रहा है, कैसे वो जो ड्रेस है उसका, है ना, उसकी वो जो चादर है बोआज की वो रूत के ऊपर आ रही है, कैसे वो जो बोआज उतर के आया उसने पूरे शरीर पे वो ड्रेस को पहने हुए था। और अचानक से कुछ हुआ, मैं थर्ड रो में बैठा हुआ था और ऐसा लगा जैसे सामने पुलपिट से एक लहर सी आई, एक वेव बड़ी तेज आई जिसने मेरे को अपने अंदर लिया और बिल्कुल खींच के पुलपिट के पास लेके चली गई। और मैं अपने आपे से बाहर था, ऐसा लगा कि मतलब मैं कहीं उठा लिया गया हूँ।
और जब ऐसा हुआ मेरे साथ, मैं वहाँ पे बहुत सारे भाई लोग चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे, लेकिन मुझे किसी की आवाज़ नहीं आ रही थी। और बस मुझे एक ही आवाज़ आ रही थी अपने पास्टर भाई की और वो दो ट्रांसलेटर के, और बहुत सारे लोग थे। और ऐसा लग रहा था कि मैं नहीं हूँ ज़मीन पे, मैं कहीं ऊपर खड़ा हूँ और मैं मतलब डायरेक्टली उन, उस, उसे सुन रहा हूँ। और करीब करीब आधे मिनट तक के लिए मैं बिल्कुल ही अपने आपे से बाहर था। लेकिन जब मैं आपे में आया तो मैंने देखा अरे मैं पुलपिट के पास खड़ा हूँ। फिर मैं तुरंत उठ के गया वापस। और ये मेरा फर्स्ट हैंड एक एक्सपीरियंस था इस तरीके से कि बाकी सारी आवाज़ें मेरे लिए साइलेंट हो गई थी, जबकि जब मैं आपे में आया तो मैंने देखा कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा शोर हो रहा था। लेकिन आ, उस समय के लिए, थोड़ी देर के लिए मतलब ऐसा लगा खुदावंद ने मुझे कहीं पे ट्रांसपोर्ट कर दिया किसी और जगह में। और तब इसके बाद फिर मैं बैठ गया और मैं मतलब खुदावंद को बहुत धन्यवाद दे रहा था। और फाइनली शाम की मीटिंग आई। और जब शाम की मीटिंग आई और उस दिन मतलब बहुत ही अजीब सी फीलिंग थी मेरे अंदर। मैं, मेरे को खाना खाने का मन नहीं कर रहा, किसी से बातचीत करने का मन नहीं कर रहा, बस मन कर रहा कहीं कोने में जाऊँ, कहीं जगह मिल जाए घुटने टेकने की, कहीं दुआ करने की। और फाइनली शाम की मीटिंग आई और इससे पहले कि मैं जाऊँ, मैं ट्रेन में, मेरे साथ एक भाई थे, मैं गेट पे उनको खड़े होकर बता रहा था कि ब्रदर, ये जिस मिनिस्ट्री के साथ हम जुड़े हैं और जिसके साथ हम जा रहे हैं आइडेंटिफाई होने के लिए, तो अगर आपको समझना है कि ये मिनिस्ट्री क्या है, केवल आप ऐसे काम नहीं चला सकते। आप लोग, लोगों से सुन सकते हैं ब्रदर ये इंडिया के लिए गिफ्ट है, ये हमारे पास्टर हैं जिनको, जिनके ऊपर पिलर ऑफ फायर का अभिषेक आया, ये तो सारे लोग जानते हैं। यही एक दिन यीशु मसीह अपने चेलों से पूछ रहे थे कि लोग मुझ मनुष्य के पुत्र को क्या कहते हैं, और सारे लोग सुनी सुनाई बातें कह रहे थे कि कुछ लोग ये कहते हैं, कुछ लोग ये कहते हैं, कुछ लोग ये कहते हैं। लेकिन यीशु मसीह का सवाल था, तुम, तुम्हारे पास क्या रेवलेशन है मेरे लिए? और तब मैं उस भाई को बता रहा था कि ब्रदर ये मिनिस्ट्री जब मुझे कुछ भी नहीं पता था, लेकिन जब मैं पैदा हुआ इस, इस मिनिस्ट्री ने आके मेरे को बताया कि मैं पैदा कब हुआ। जब मैं नौ दस महीने का हुआ तब इसने आके बताया मैं कितने, जब मेरे फर्स्ट बर्थडे आया तब इसने आके बताया कि ये तुम्हारा फर्स्ट बर्थडे है। जब मेरे नामकरण का समय आया इस मिनिस्ट्री ने मुझे बताया कि तेरा ये नाम है। तो मैंने कहा ब्रदर आपको एक फर्स्ट हैंड एक, एक विटनेस होना चाहिए इस मिनिस्ट्री को समझने के लिए। आप केवल किसी की बातें सुन के कि हाँ ये ये है, ये ये है, आप ब्रदर इसका पूरा बेनिफिट नहीं उठा सकते। और तब मैं उसको ट्रेन में बताता हुआ जा रहा था, और जब शाम की मीटिंग आई, थोड़े समय के लिए ऐसा लगा कि वही खुदावंद जो मुझसे कमरे में बातचीत कर रहे थे फिर से पुलपिट पे आ गए। बस एक घंटे सवा घंटे की मीटिंग रही शाम की दूसरे दिन की, और बस हूबहू वही बातें खुदावंद ने उठा ली। और आप सब जानते हैं कैसे बीते दिनों में फ्राइडे की मीटिंग्स म्यूजिशियंस भाइयों के बीच में होती थी, कैसे जब वो प्रैक्टिस करते थे छोटी सी मीटिंग्स भी करते थे, और वहाँ पे कैसे खुदावंद ने हमारे भाई डॉनी को इस्तेमाल किया था बहुत बार, और किस तरीके से भैया ने हमारे को एक और ज़्यादा इस मिनिस्ट्री को लेके, क्योंकि जब भी बातें होती थी तो केवल इसी बात को लेके होती थी कि ये मिनिस्ट्री क्या है, अगर आपने इस मिनिस्ट्री को समझा तब आप इससे केवल बेनिफिट ले सकते हैं। और ये सारी बातें मेरे अंदर थी। और जब भैया शाम को पुलपिट पे आए और जब भैया ने बताना शुरू किया कि कैसे कितनी बार ऐसा होता है जब पैदाइश हो जाती है, लेकिन जो पैदा हुआ उसे भी नहीं मालूम कि मैं पैदा हो चुका हूं। पैदा तो हो चुका, लेकिन अभी भी वो घुटने पे रो रहा है, प्रभु प्लीज मुझे पैदा कर दो, मुझे नया जन्म दे दो। और खुदा कह रहे बेटा मैंने तुझे पैदा कर तो दिया। कह रहे कितनी बार ऐसा होता है कि पैदाइश हो जाती है, बार बार जो पापा है यहाँ से नाम पुकारते रहते हैं, तेरा ये नाम है, तेरा ये नाम है, मेरे बेटे, उसका नाम ले लेके बुलाते रहते हैं। लेकिन वो बच्चा अभी पैदा ही हुआ, अभी इतना छोटा, उसे पता नहीं लगता कि अच्छा ये जो बार बार पापा बुला रहे हैं मेरा ही नाम है। और लेकिन एक समय आता है जब वो एक साल दो साल का होता है और तब उसे समझ में आने लगता है कि अच्छा जब ये लोग बार बार ये कह के बुलाते हैं, अच्छा ये मेरी तरफ मुखातिब होते हैं, तब फिर उसको धीरे धीरे समझ में आना शुरू होता है, अच्छा मेरा ये नाम है। और भैया ने बस इस प्रोसेस को समझा के एक न्यू बर्थ के और मीटिंग को खत्म कर दिया कि अब मैं इसको कल कंटिन्यू करूंगा। और वो लिटरली वो बातें थी जो मैं उस भाई को ट्रेन में गेट पे खड़े होके बता रहा था। और ऐसा लग रहा था कि खुदावंद आप जो हमारे अंदर आके, हमारे पास आके हमसे बातचीत करते हैं, आप इतना ज़्यादा पर्सनल होना चाहते हैं, आप हमारे को बताना चाहते हैं कि बेटे ये जो यहाँ खड़ा होता है ये कोई, ये कोई बहुत ज़्यादा इस तरीके से कोई चीज़ नहीं है जो तुमसे अलग होना चाहता है, लेकिन ये तुम्हारे साथ एक होना चाहता है। ये यहाँ इसलिए आता है ताकि तुम्हारे को अपने साथ एक कर सके। ये इसलिए आता है ताकि तुम्हारे को बता सके कि तुम और ये एक हैं। ये, ये अलग मटेरियल और ये अलग मटेरियल ऐसा नहीं है, लेकिन ये दोनों एक ही हैं। बस ये है कि इसने अपने आप को पहले आइडेंटिफाई कर लिया और ये अब ये चाहता है कि तुम भी अपने आप को आइडेंटिफाई कर लो जैसे इसने अपने आप को आइडेंटिफाई किया है। और ऐसा अभिषेक मैंने पहली बार अपनी लाइफ में महसूस किया और पता नहीं ऐसा क्यों हुआ, लेकिन एक बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मेरे अंदर शुरू से थी। और तब जब फाइनली पांचवें दिन की मीटिंग आई, तीसरे दिन की मीटिंग, पांचवीं मीटिंग, और आप सब जिन्होंने सुना आप इसके गवाह हैं कि वहाँ पे क्या हुआ। हम, हम बता भी नहीं सकते ब्रदर, हम जो वहाँ पे खड़े थे कि लिटरली तीन साढ़े तीन घंटे शायद ही कोई बैठ रहा हो, और मैं मैं फ़र्स्ट हैंड विटनेस पहले तो पहले आपको ये बता दूँ कि मैंने वो मीटिंग सुनी नहीं शायद। ऐसा लग रहा था मैंने दोबारा उसको सुनी, मैं कहा, मैं खुदा इतनी वर्शिप कर रहा हूँ और किन बातों पे मैं उछल रहा हूँ, किन बातों, ये बातें तो मुझे याद ही नहीं कि अच्छा ये बातें मैं सुन रहा था वहाँ पे। ऑफकोर्स कई बातें याद थी, लेकिन कई ऐसी बातें जो जो जब मैं उस उस एटमॉस्फेयर में था, उस अनॉइंटिंग में था, है ना, और इतना इतना ज़बरदस्त खुदावंद के मूव को हमने वहाँ पे महसूस किया। और मैं पर्सनली इस बात को विटनेस करना चाहता हूँ कि मेरा बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ इस ट्रिप से। और मुझे समझ में आया कि खुदावंद सच में एक एक मिनिस्ट्री के साथ होना जिसे आपने ऑर्डेन किया है, क्या ही प्रिविलेज की बात है। और एक छोटे से जगह में हम सब भाई लोग थे और कभी-कभी आपस में हमारे बीच में तकरार भी हो जाती थी, कभी-कभी हम कोई एक दूसरे का मजाक भी उड़ा देता था, कभी कोई नाराज भी हो जा रहा है। और इन सब में होते पहली बार हम सारे एक दूसरे के बहुत क्लोज आए, एक दूसरे को बहुत ज़्यादा प्यार करने का मन किया हमारे को। ऐसा लग रहा था कि मतलब किस तरीके से कैसे एक्सप्रेस करें अपने आप को जो जो खुदावंद हमारे बीच में कर रहे हैं। और मैं खुदावंद का बहुत धन्यवाद देता हूँ कि बहुत ही ज़बरदस्त अभिषेक खुदावंद का हमने वहाँ पे विटनेस किया। आगे भाई पास्टर भाई आपको बताएंगे शायद कि किस तरीके से चीज़ें हुई, लेकिन जो चीज़ मेरे साथ घटी मैंने सोचा कि मैं उसके आपको एक गवाही दूं। और हम लोग बड़े सेफली प्रभु के अनुग्रह से यहाँ पे सुरक्षित कल शाम को पहुँच गए। और उस अभिषेक में अभी तक, और हाँ, एक और बात हुई, जब मैं घर पहुँचा अभी कल, तो हर बार होता था कि मैं आता था और मैं आके घर पे कहता था होम स्वीट होम, फाइनली हम घर आ गए, और बच्चे भी खुश होते हैं, हम सब मिलकर धन्यवाद देते थे। कल भी ऐसा ही किया, तब बच्चों ने पूछा डैडी इस बार आपने ये नहीं कहा कि ओहो फाइनली घर आ गए। मैंने कहा बेटा पहली बार मुझे ऐसा महसूस ही नहीं हुआ कि मैं कहीं घर से बाहर हूँ। पहली बार मुझे घर की बेटा मुझे याद ही नहीं आई, मैं उस जिस अभिषेक में मैं था मैं उससे निकलना ही नहीं चाह रहा था। और इस तरीके से खुदावंद ने हमारे ट्रिप को बहुत ही मुबारक किया और खुदावंद हमारे पास्टर भाई को बड़ी आशीष दे जिन जिन्होंने जिनको खुदा ने इतने माइटली तरीके से इस्तेमाल किया। और जब आ, मैं घर पहुंचा तो हमारे भाई डाल्टनगंज से और भाई रांची से भी चार भाई लोग आए थे और किस तरीके से उन्होंने बताया कि भैया हम लोग भी बहुत ज़्यादा ब्लेस हुए। और उन्होंने बताया कि कैसे भैया शैतान ने लिटरली हमारे को मार डालना चाहा जब हम लोग वापस आ रहे थे, क्योंकि हम इतने आनंदित थे और ऐसा लगा जैसे उसे देखा नहीं गया। तो उन्होंने बताया कि भैया जब हमारी गाड़ी फाइनली लौटते लौटते सिमडेगा पहुंच गए, सिमडेगा में भाई जकरिस के पास थोड़ा सा रेस्ट करके जब वो निकलने लगे तो रांची की तरफ आने के लिए तो वहाँ पे घाटियाँ हैं। वो बता रही कि भैया ना तो आंधी चल रही थी ना बारिश हो रही थी, बिल्कुल धूप का मौसम था। और जैसे ही उन्होंने गाड़ी मोड़ी और वहाँ पे एक बहुत ही बड़ा पेड़, बिल्कुल फुली ग्रोन ट्री, और उनकी कार के ऊपर आके धड़ाम से गिरा। और वो, वो सामने सामने देखते हुए भी वो ब्रेक लगाते लगाते भी, लेकिन पूरा का पूरा पेड़ उनके कार के ऊपर आके गिर गया। और उन्होंने जब वो वहाँ पे गए उस जगह पे, तो उन्होंने देखा कि ऐसा, वो कह रहे थे कि लिटरली ऐसा लगा मानो शैतान इतना बौखलाया हुआ था कि उसने जानबूझ के पेड़ को धक्का दे दिया हमारे गाड़ी के ऊपर, लेकिन फिर भी हमारे खुदावंद ने किसी को खरोंच भी नहीं लगने दी और खुदावंद ने बहुत बचाया। तो खुदावंद का बहुत धन्यवाद और बहुत नाम मुबारक हो। God bless you all. Praise Lord.